Gyanyagya की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आरती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय।
आईसीआईसीआई बैंक के इंटरनेट बैंकिंग अध्याय के तहत आज आप सीखेंगे लॉगिन पासवर्ड बदलना। यदि आप अपना लॉगिन पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो सबसे पहले ICICI internet banking में लॉगिन करिए। यहाँ हमने ऑलरेडी लॉगिन किया हुआ है। अब माय प्रोफ़ाइल टैब पर क्लिक कीजिए और इसमें चेंज पासवर्ड पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर अपना पुराना लॉगिन पासवर्ड डालिए। न्यू पासवर्ड वाले बॉक्स में आप जो नया पासवर्ड रखना चाहते हैं, वो टाइप कीजिए। पासवर्ड बनाते समय ध्यान रखें कि आपका पासवर्ड कम से कम आठ कैरेक्टर्स और अधिक से अधिक 28 कैरेक्टर्स का होना चाहिए और आपका जो पासवर्ड है वो अक्षर और नंबर्स का कॉम्बिनेशन हो या फिर अक्षर, नंबर्स और ये जो स्पेशल कैरेक्टर्स यहाँ पर दिखाए हुए हैं, इस तरह के स्पेशल कैरेक्टर्स का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। ध्यान रहे कि जो नया पासवर्ड आप बनाने जा रहे हैं वो पिछले तीन लॉगिन पासवर्ड्स के समान ना हो। और पासवर्ड डालने के लिए सुरक्षा की दृष्टि से बेहतर है कि आप वर्चुअल कीबोर्ड का उपयोग करें। उसके लिए इस निशान पर क्लिक कर दें। यहाँ से अब आपके नए पासवर्ड में जो भी कैरेक्टर्स हों उनको आप इस वर्चुअल कीबोर्ड की सहायता से क्लिक करते जाएँ और फिर ओके पर क्लिक कर दें। रीटाइप न्यू पासवर्ड वाले बॉक्स में अभी जो आपने पासवर्ड बनाया है उसको वापस से टाइप करना है और इसे भी हम वर्चुअल कीबोर्ड की सहायता से करेंगे। अब अपडेट पर क्लिक कीजिए। ये देखिए मैसेज आ गया है कि आपका लॉगिन पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो गया है। अब जब भी आप लॉगिन करें तो नए पासवर्ड के द्वारा लॉगिन करें और काम हो जाने के बाद लॉग आउट पर क्लिक कर दें। यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो YouTube पर इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें।